Guys subscribe करिए हमारा चैनल REVIEW Wallah को और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा लेटेस्ट रिव्यूज़ वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हे गाइस व्हाट्सअप, तो कैसे हो आप लोग यार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल REVIEW Wallah पे। फ्रेंड्स दोस्तों, जहां पे मिलती है आपको बेहतरीन रिव्यूज़, एक्सप्लेनेशंस, ट्यूटोरियल्स, इन्फॉर्मेशंस वगैरह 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 बहुत कुछ। तो फ्रेंड्स लेकर आ गया हूँ मैं एक बार फिर से आप सभी के लिए आपका बेहतरीन रिव्यूज़, बुक्स रिव्यूज़ की सीरीज़ में। जी हाँ दोस्तों, बहुत दिनों से मैं डिफरेंट प्रोडक्ट्स के रिव्यू कर रहा था, बुक्स की रिव्यू मैं कर नहीं पा रहा था, थोड़ा सा कुछ उसमें पर्सनल इश्यूज़ थे, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे कुछ दिन बाद मैंने बुक्स की रिव्यू भी स्टार्ट अब धीरे धीरे फिर से उसको करना शुरू कर दिए। तो जी हाँ दोस्तों, इसीलिए आज की जो वीडियो होने वाली है उसमें मैं एक बुक की रिव्यू करूँगा। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं फ्रेंड्स, REVIEW Wallah पे हर चीज़ का रिव्यू होता है, छोटी से लेके बड़ी चीज़ों का। और हो सकता है यार जो आपको कहीं ना मिले वो REVIEW Wallah पे तो डेफिनेटली मिल ही जाना चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक कर ही देना, और आपने अभी तक REVIEW Wallah चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपका आशीर्वाद और प्यार ही हमारे लिए सब कुछ है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये है आपके सामने जिस बुक की रिव्यू करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही पॉपुलर बुक है और काफ़ी अच्छा खासा इसका मार्केट कैप है। और जैसे कि आप जानते हैं एमटीजी जो एक बहुत ही बड़ी पब्लिशिंग कंपनी है, ये तो यार अपने आप में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और इसके कई सारे बुक्स की मैंने ऑलरेडी रिव्यू की है अपने चैनल पे। आप चाहें तो फ्रेंड्स जाके देख सकते हैं चैनल पे। तो दोस्तों ये है एमटीजी की तो दोस्तों ये है एमटीजी की नीट चैम्पियन सीरीज़। थोड़ा सा मैं टिल्ट कर देता हूँ कैमरा उतना अच्छे से I think अब आपको दिखेगा। ये है N T A, sorry M T G की नीट चैम्पियन सीरीज़ और, और ये हाल ही में मैंने परचेज़ किया दोस्तों। डेफिनेटली मुझे इस बुक की ज़रूरत थी, ठीक है। और चूँकि ऑब्वियसली आप जानते हैं मैं कुछ बच्चों को ट्यूशन्स भी पढ़ाता हूँ, तो उन्होंने कहा कि सर आप एक अच्छी बुक रिकमेंड रिकमेंड करिए। तो मैंने मार्केट गया और काफ़ी मैंने रिसर्च की यार कि कौन सा बुक अपने दूँ अपने स्टूडेंट्स को। तो उसके बाद फाइनली मैंने ये बुक चूज़ की। जैसा कि आप जानते हैं कि यार अब तो नीट नज़दीक है, मे बी कब डेट अनाउंस हो जाए ये कोई नहीं जानता, कब नीट अनाउंस हो जाए कोई नहीं जानता डेट का। तो इसीलिए फ्रेंड्स प्रिपरेशन को अच्छा रखना और प्रिपरेशन को एज रखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों इसीलिए मैंने अपने जो भी स्टूडेंट्स थे उन्हें ये नीट की चैम्पियन सीरीज़ रिकमेंड की एमटीजी की तरफ से। कुछ खास बातें हैं जो इस किताब की जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। ऑब्वियसली आप नीट एग्ज़ाम के बारे में जानते ही होंगे। नीट जो है वो एनटीए कराती है और NEET PG and NEET UG खास खैर अभी हमें नीट यूजी यानी अंडर ग्रेजुएट यानी एमबीबीएस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए जो तैयारी करनी है।
तो डेफिनेटली नीट में दोस्तों ऑलमोस्ट 180 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें 90 बायोलॉजी एंड 45 45 फिजिक्स केमिस्ट्री, बायोलॉजी में 90, 45 जूलॉजी एंड 45 बॉटनी। यही सिंपल पेपर का पैटर्न है। और बायोलॉजी के लिए मैं ये बुक रिकमेंड रिकमेंड करूँगा आपको कि जैसे कि तो फ्रेंड्स जैसा कि हम सभी जानते हैं कि यार नीट की बायोलॉजी के लिए तो एनसीईआरटी गॉडफादर है। बिना एनसीईआरटी के आप को नीट के बायोलॉजी सेक्शन को सॉल्व करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होगी, क्योंकि जो नीट की बायोलॉजी है कई कई बार ऐसा होता है कि हूबहू वही सेम लाइन के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो नीट की बायोलॉजी के लिए आपको एनसीईआरटी तो पढ़ना ज़रूरी है, खास साथ ही साथ ये भी देखना है कि उस एनसीईआरटी से क्वेश्चंस एक्सट्रैक्ट कैसे किए जा रहे हैं, ये भी दिमाग में आपको रखना पड़ेगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस एक्सट्रैक्ट किए जा रहे हैं, किस तरीके से क्वेश्चंस को प्रिपेयर किया जा रहा है पर्टिकुलर एनसीईआरटी की लाइन से। तो देखिए कई बार ऐसा होता है कि जनरली बच्चे गेस करते हैं कि जो खासकर जो पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं या थोड़े से जो you know frequent students हैं वो गेस कर लेते हैं कि अगर मैं एनसीईआरटी की कोई लाइन पढ़ रहा हूँ तो उस पर किस तरीके से क्वेश्चंस बनाया जा सकता है। हालांकि बहुत सारे लोग ये नहीं कर पाते, बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें डीप प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो जो कर ले रहे हैं या जो नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए भी ये बुक बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि दोस्तों ये फ्रेंड्स जो है ये एक टेक्स्ट बुक नहीं है। ऐसा नहीं है कि ये टेक्स्ट बुक है, इसमें लंबा चौड़ा थियरी वगैरह ऐसा जैसा कुछ भी नहीं दिया है। मैंने एक बार इस बुक को रिवाइज़ किया है इस रिव्यू करने के पहले। तो ये जो बुक है ये कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन को एस्ड करेगा, यानी कि आपका बेस तो एनसीईआरटी ही रहेगा, ठीक है, लेकिन उसके बाद अगर आपको थोड़ा सा और एडवांस बनना है, थोड़ा सा आपको क्वेश्चन सॉल्विंग स्ट्रेटजी को इन्हेंस करना है, तो आपको ये बुक परचेज़ करनी चाहिए। तो चलिए थोड़ा बहुत मैं आपको डिटेल्स बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ मेंशन है नीट चैम्पियन सीरीज़। दोस्तों ये चैप्टर वाइज है, टॉपिक वाइज है, एरर फ्री है, ठीक है। तो चैप्टर वाइज यानी कि जितने भी एनसीईआरटी की इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जितने भी चैप्टर्स दिए गए हैं उसी सेम पैटर्न में यहाँ पे चैप्टर्स अरेंज किए गए हैं। क्योंकि फ्रेंड्स डेफिनेटली ये जो बुक है ये स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी के पैटर्न को ही फॉलो करती है और उसी बेस पे ही बनाया गया है। और चैप्टर वाइज के साथ साथ दोस्तों इसमें टॉपिक वाइज भी दिया गया है यार, तो ये काफ़ी बेस्ट है और एरर फ्री है, तो कहीं ना कहीं ये दिल को सुकून देने वाली बात है कि आप जो पढ़ रहे हो कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट करेक्ट है एंड हंड्रेड परसेंट सॉल्व, यानी जो भी इसमें क्वेश्चंस दिए गए हैं उसका एक अच्छा खासा एक्सप्लेनेशंस भी दिया गया है, ताकि आप ये समझ पाओ कि मुझे इस क्वेश्चंस को अगर ये एग्ज़ाम में दिया जाएगा ऐसे ही सेम क्वेश्चंस तो मैं किस तरीके से सोच के उस क्वेश्चन को करूँगा, ठीक है। तो ये एमटीजी की पब्लिशन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एमटीजी का लोगो मार्क मिल जाता है and solve and secure top rank in NEET and 90% approx यहाँ पे ये बुक एमटीजी ये क्लेम करती है।
कि इस बुक में जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं वो अप्रॉक्स 90% या तो सिमिलर हैं या तो एग्जैक्ट हैं जो क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं बायोलॉजी में नीट के, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेवन थाउजेंड प्लस यानी सात हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चंस हैं इसमें। चैप्टर वाइज है, टॉपिक वाइज है और previous year medical entrance exam यानी 2021 से लेकर 2022 यानी टोटल I think नौ साल के बीच में जितने भी पेपर्स हुए हैं, खासकर नीट का जो रिस्पेक्टिव है, उस सारे क्वेश्चंस इसमें दिए गए हैं, प्लस उसके एक्सप्लेनेशंस दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको एमटीजी का एक लोगो मिल जाता है जो कहीं ना कहीं इस बुक की जेन्युइन कॉपी को रिप्रेजेंट करता है। तो रिमेंबर कि जब भी आप ये बुक ख़रीदें तो आप ये जेन्युइन लोगो देखकर ही ख़रीदें। कुछ हाईलाइट्स यहाँ पे आप देख सकते होंगे। हाईलाइट्स है NCERT based chapter wise topic wise segregation of MCQs, यानी जितने भी एमसीक्यूज़ हैं वो एनसीईआरटी बेस्ड हैं, चैप्टर वाइज हैं और टॉपिक वाइज हैं। एंड सेकंड मोस्ट थिंग ये है यहाँ पे दोस्तों, graphical analysis of questions highlighting weightage of topics, यानी कि क्वेश्चंस की एक ग्राफिकल एनालिटिक्स इसमें दी गई है कि भाई कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार, यहाँ कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस आने वाले हैं। Concise theory for effective recapitulation. Concise theory का मतलब दोस्तों सिंपल है कि बहुत लंबी चौड़ी नहीं, to the point topic wise point wise theory यहाँ पे मेंशन की गई है क्विक रिवीजन के लिए। Unit test containing level wise questions for self analysis, तो यहाँ पे लेवल वाइज क्वेश्चंस को अरेंज किया गया है, जैसे लेवल वन हार्ड क्वेश्चंस हुए, सॉरी सॉफ्ट क्वेश्चंस हुए, लेवल टू थोड़ा सा उससे हार्ड ज़्यादा, लेवल थ्री थोड़ा सा उससे ज़्यादा। तो ये कहीं ना कहीं एक आपके लर्निंग स्किल्स को बढ़ाएगा। एंड फाइव टेस्ट पेपर्स इसमें हैं, latest pattern to check exam readiness. तो इसमें फाइव टेस्ट पेपर्स दिए गए हैं दोस्तों, जिसको आप सॉल्व करके एवेलुएट कर सकते हैं कि आप एग्ज़ाम के लिए रेडी हो या नहीं। तो दोस्तों इसमें class eleventh and class twelfth biology दोनों हैं, यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जितनी भी बायोलॉजी का पोर्शन है वो आपको इस बुक में मिलेगा। और चलिए यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आपको मिलती है एक side cover MTG NEET champion biology. तो यार कहीं ना कहीं इस बुक को पढ़ के आप चैम्पियन भी हो सकते हो अगर आप कायदे से पढ़ लो तो। चलिए बैक पोर्शन पे देख, देखते हैं दोस्तों क्या दिया गया है। तो डेफिनेटली नीट 2017 में 60% सेम और सिमिलर एमसीक्यूज थे, 2018 में 80% थे, 2019 में 80, 20 में 85, 21 में 90%। तो कहीं ना कहीं एमटीजी ये बताना चाहता है कि भैया देखो मेरे जो किताब में जो क्वेश्चंस के पैटर्न है वो एग्जैक्टली नीट से काफ़ी टैली करते हैं, तो आप कहीं ना कहीं आप मुझ पर बिलीव कर सकते हो, ठीक है। Trust MTG for getting it right year after year. Definitely दोस्तों ये बात तो सही है, क्योंकि यहाँ पे जो रिजल्ट्स दिख रहे हैं वो आपके सामने हैं।
और यहाँ पे देखिए एक टैगलाइन दिया गया है, थोड़ा सा लंबा है, आप चाहो तो पढ़ लेना यार, ठीक है। देखिए बेस्ट सेलर्स ऑन अमेजोन पे हैं, तो N C E R T FINFERTIPS biology, NEET champion, NEET guide, thirty four NEET and NEET explorer, ये बेस्ट सेलर्स हैं अमेजोन पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक मेंशन है, एम टी जी एक चीज़ मेंशन कर रहा है कि अगर आपको जानकारी चाहिए कि नीट के लिए बेस्ट एम टी जी की कौन सी बुक होगी, तो आप यहाँ पे कॉल करके आप उनके एक्सपर्ट से राय ले सकते हैं। ईमेल भी आप कर सकते हो information at the rate M T G dot in, और एम टी जी से आप डायरेक्ट बाई भी कर सकते हो। लेकिन मैं ये रिकमेंड करूँगा यार ऑफलाइन परचेज़ करो, देश आगे बढ़ेगा, तरक्की करेगी। यहाँ पे देखिए दोस्तों एम टी जी का लोगो है और यहाँ पे कॉल कस्टमर केयर नंबर या ईमेल इन्फॉर्मेशन इनका दिया है, आप चाहो तो इनसे कांटेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आप I S B N यहाँ पे मेंशन है, आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो जेन्युइन कॉपी परचेस करने के लिए। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि एम आर पी आठ सौ है, तो दस परसेंट पंद्रह परसेंट एक्सपेक्ट करना बहुत ज़्यादा नहीं। तो चलिए दोस्तों ये तो हो गई इस प्रोडक्ट की, इस बुक की एक आउटर रिव्यू जो बताना ज़रूरी था। कुछ लोग इसे यार थोड़ा सा आपको लग रहा होगा थोड़ा सा टाइम इसमें लग रहा है, लेकिन यार देखो कोई भी बुक आप एक ही बार ख़रीदते हो, साल भर पढ़ते हो, तो अगर आपने थोड़ा बहुत ऊपर से मैं बता दूंगा और आपने जल्दबाजी में वो किताब खरीद ली बिना अपना एवेलुएट किए हुए, तो कोई मतलब नहीं है। इसीलिए थोड़ा सा वीडियो लेंदी है, I am sorry for that, but ये ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसके अंदर एक बुक ओपन करता हूँ और देखता हूँ कि किस तरीके से चीज़ें अरेंजमेंट हैं, क्वेश्चंस कैसा है, थियरी कैसी है वगैरह वगैरह। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स इसे ओपन करते हैं। तो let's open it out. वाह, बेहतरीन, बहुत बेहतरीन यार, माइंड ब्लोइंग। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते होंगे ये M T G NEET champion biology, यहाँ पे एक फ्रंट पेज फ्रंट कवर दिया गया है। M T G M T G learning media private limited यहाँ पे मेंशन है और कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भी है, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैगजीन्स वगैरह दी गई हैं जो बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री की मैगजीन्स आती हैं। Chemistry today, biology today, mathematics today. तो ये आप डायरेक्ट परचेस कर सकते हो एम टी जी की वेबसाइट से, या फिर आप इसका सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। यहाँ पे दिया गया है काफ़ी अच्छे खासे तरीके से कि आप नौ महीने का, पंद्रह महीने का, सत्ताईस महीने का, कई तरीके से आप ले सकते हो, ऑर्डर करना हो। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको जूम करके पढ़ लेना, ठीक है।
चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते होंगे एक लंबा चौड़ा प्रीफेस वगैरह दिया गया है। आप चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा पढ़ने के लिए, सब कुछ मैं वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी। यहाँ पे देखिए आपको एमआरपी वगैरह मेंशन है, 800 यहाँ पे एमआरपी दी गई है। रिवाइज्ड एडिशन है दोस्तों 2021 का और रजिस्टर्ड ऑफिस इनकी न्यू दिल्ली में है। और यहाँ पे देखिए लोगो एक दिया गया है कि किस तरीके से आप जेन्युइन कॉपी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स यहाँ पे मेन चीज़ आ गई कंटेंट्स। जी हाँ दोस्तों, ये कंटेंट्स हैं। ये क्लास आपका इलेवेंथ का है और ये क्लास ट्वेल्थ का है। आप चाहिए तो एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और लास्ट में दोस्तों पांच टेस्ट पेपर्स यहाँ पे दिए गए हैं, one two three four five, पांच टेस्ट पेपर प्रैक्टिस करने के लिए दिए गए हैं। दोस्तों एक बात मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो भी कंटेंट्स हैं ये hundred percent exactly strictly N C E R T को फॉलो करते हैं, यानी जैसा कंटेंट्स का अरेंजमेंट एन सी ई आर टी में है सेम आपको वैसे मिलेगा, क्योंकि नीट की बायोलॉजी मतलब N C E R T simple है। तो यहाँ पे कंटेंट्स दिए गए हैं और सिलेबस दोस्तों यहाँ पे देखिए एक लंबा चौड़ा दिया गया है। मैं आपसे यही रिकमेंड करूँगा आप स्क्रीनशॉट ले लो, जूम करके पढ़ लेना, प्रिंट आउट निकाल लेना। ओके डन। तो यहाँ पे सिलेबस दिया गया है कि कौन कौन सी चीज़ें नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर इंपॉर्टेंट है। हालांकि देखो यार ज़रूरत तो सब होता है, ऐसा नहीं है कि आप स्ट्रिक्टली या स्पेशली एक पर्टिकुलर पोर्शन ही पढ़ के जाओ, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको सेटिस्फाई करेगा नहीं, आपको बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा तभी क्लियर होती हैं चीज़ें। चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से काउंटडाउन स्टार्ट हो जाता है दोस्तों क्लास इलेवेंथ का। और चलिए मैं एक चैप्टर पिक करता हूँ, जैसे लिविंग वर्ल्ड ही है, और मैं इसको रिव्यू करूँगा क्योंकि इस बुक में ऑलमोस्ट फिफ्टी प्लस चैप्टर्स हैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के मिला के। ठीक है, तो हर चैप्टर को तो मैं रिव्यू नहीं कर सकता, लेकिन जो अरेंजमेंट एक पर्टिकुलर चैप्टर में दी रहेगी वही सेम अरेंजमेंट फर्दर चैप्टर्स में भी दिए रहेंगे। तो पहला चैप्टर लिविंग वर्ल्ड ही हम लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको चैप्टर नंबर मेंशन है, चैप्टर की हेडिंग है the living world and यहाँ पे एक टॉपिक वाइज एनालिसिस है लास्ट टेन ईयर्स 2021 से लेके 12 तक के क्वेश्चंस की। तो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है जो कहीं ना कहीं आपको काफ़ी एक एनालिटिकल और मैथमेटिकल अप्रोच देगा कि क्या आ सकता है क्या नहीं, या ये चैप्टर कितना ज़्यादा ज़रूरी है या कितना नहीं। ठीक है, तो यहाँ से ये स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते होंगे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन वगैरह दिया गया है। दोस्तों सबसे अच्छी बात इस किताब की है, इसकी पेपर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी अच्छी है। ठीक है, और प्रिंटिंग भी काफ़ी बेस्ट है, बहुत क्रिस्प एंड क्लियर प्रिंटिंग है, इंक भी काफ़ी डार्क यूज़ किया गया है, तो पढ़ने के लिए आपको बहुत आसानी होगी इसके। और you know चूँकि मैंने बताया कि एक टेक्स्ट बुक की तरह नहीं, एक चैम्पियन बुक है, तो यहाँ पे थ्योरी ऐसा नहीं है ठूस ठूस के ठूस ठूस के थ्योरी भरी गई भरी गई है। मैंने ट्रूमेंस की भी रिव्यू की है शायद अपने चैनल पे, तो आप वो वीडियो जाके देखना, वहाँ पे काफ़ी लंबी चौड़ी थ्योरी दी गई है। लेकिन यहाँ पे इस किताब में ऐसा नहीं है, बहुत ही लिमिटेड थ्योरी देने का इन्होंने प्रयास किया है। तो यहाँ पे देखिए आपको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते होंगे सिस्टमेटिक एंड टेक्सोनॉमी यहाँ पे हेडिंग मेंशन है और ये पेज नंबर आप देख सकते होंगे यहाँ पे दो तीन चार आगे बढ़ते जा रहा है। तो थ्योरी बहुत अच्छी खासी दी गई है, बीच बीच में ग्राफ्स वगैरह यहाँ पे दिए गए हैं, टेबल चार्ट्स और फिगर्स वगैरह I think नहीं दिए गए हैं यहाँ पे, लेकिन चार्ट्स और टेबल्स का इन्होंने काफ़ी ध्यान रखा है। थोड़ा सा इन्होंने साइकोलॉजिकल तरीके से किताब को प्रिपेयर किया है ताकि पढ़ने में आपको बहुत ज़्यादा बोरियत ना हो, बहुत ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े सेम कंटेंट्स के लिए। ठीक है, चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों थ्योरी बहुत लिमिटेड है, कम है। तो यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है दोस्तों पावर एक्सरसाइज, यानी कि यार अब तो एक्सरसाइज करने का टाइम आ गया है। तो जैसा कि मैंने बताया इस किताब को टॉपिक वाइज और टॉपिक वाइज और चैप्टर वाइज क्लासीफाई किया गया है। ठीक है, तो topic wise and chapter wise, तो एक तो पहली बात तो चैप्टर्स को सेपरेट किया गया है, फिर उसके बाद चैप्टर्स में भी अलग अलग टॉपिक्स को सेपरेट किए गए हैं और उस हिसाब से ही क्वेश्चंस को अरेंज किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि diversity in the living world है। तो यहाँ पे आ, कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं कि 2019 में, 16 में या हर प्रीवियस ईयर में कौन कौन से क्वेश्चंस आए थे। I think आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा आप जूम कर लीजिएगा, क्लियरली दिखेगा। मैं टेन एटी पी पे ही वीडियो शूट कर रहा हूँ, थोड़ा सा आप जूम कर लेना, शो होगा या कोशिश करो मैं ही करता हूँ, डेफिनेटली आपको दिख रहा होगा। ठीक है, थोड़ा सा आप जूम कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके आप जूम कर लेना। चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे कुछ नेक्स्ट टॉपिक्स के भी क्वेश्चंस यार यहाँ पे मेंशन है। और दोस्तों सबसे अच्छी जो बेस्ट बात है वो यहाँ पर है यार हिंट्स एंड एक्सप्लेनेशंस दिए गए मेरे भाई कि जैसे मान लो कि आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, आप आप अपने हिसाब से सोचो कि किसको सॉल्व कैसे करना है। तो यहाँ पे एक हिंट्स एंड एक्सप्लेनेशंस मेंशन है कि यहाँ पे आपको इस तरीके से चैप्टर्स को सॉल्व करना है या इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो ये बहुत बेस्ट है और काफ़ी अच्छा खासा आपको हेल्प करेगा पढ़ने में। तो हिंट्स एंड एक्सप्लेनेशंस यहाँ पे मेंशन है। एंड uh, सबसे अच्छी बात है कि एक एक क्वेश्चंस का भी इन्होंने ध्यान रखा है कि ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन है दूसरे का नहीं, दूसरे का है तीसरे का नहीं, तो एक्सप्लेनेशन काफ़ी बेस्ट है। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड चैप्टर दो तो स्टार्ट हो जाता है आपका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। यहाँ पे भी सेम अरेंजमेंट है, एक ग्राफ का थ्योरी दी गई है, चार्ट्स दिए गए हैं, प्रोफाइल्स दिया गया है, सब कुछ मेंशन है। चलिए और थोड़ा सा इसका भी रिव्यू मैं कर देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों फिगर्स का भी रिप्रेजेंटेशन दिया गया है जो कि काफ़ी बेस्ट है। ठीक है, बहुत बेस्ट है, फिगर्स का रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे दिया गया है।
और चार्ट्स का इन्होंने काफ़ी टेबल चार्ट्स, फ्लो चार्ट्स को इन्होंने काफ़ी यूज़ किया है यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो थ्योरी बहुत वास्ट नहीं है, लेकिन बहुत छोटी भी नहीं है। थ्योरी दी गई है लेकिन बहुत ज़्यादा हौच पौच वाला चीज़ नहीं है। तो डेफिनेटली यहाँ पे भी पावर एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाता है और चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज इन्होंने क्लासीफाई कर दिया गया है सारे क्वेश्चंस को, ठीक है। तो सेम इसी तरीके से सारा अरेंजमेंट है, आप देख सकते होंगे। मैंने इस किताब की रिव्यू की I think N C R T और FINFERTIPS, तो ये कहीं ना कहीं उस बुक से बहुत ज़्यादा टैली करती है, ठीक है। थोड़ा सा अपडेटेड वर्जन आप कह सकते हैं उसका। तो यहाँ पे हिंट्स एंड एक्सप्लेनेशंस यहाँ पे मेंशन है, आप देख सकते होंगे। एंड फाइनली एक एक क्वेश्चंस का इन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया है, तो बहुत बेस्ट है। And finally next chapter start हो जाता है। तो इसी तरीके से करते करते दोस्तों बहुत सारे चैप्टर्स हैं। लास्ट में मैं देखता हूँ टेस्ट पेपर्स, प्रैक्टिस पेपर्स कैसे दिए गए हैं। तो यहाँ पे दोस्तों स्टार्ट हो जाता है यूनिट टेस्ट फाइव, ठीक है। तो यूनिट टेस्ट यानी प्रैक्टिस पेपर्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे आपको देख सकते होंगे जो यूनिट है organics and population, organism and population, biodiversity and conservation, ecosystem in environmental issues. तो लेवल वन के क्वेश्चंस यहाँ पे देख सकते होंगे, कंप्लीटली मेंशन है यहाँ पे। टोटल लेवल वन के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। लेवल वन थोड़ा सा मतलब नॉर्मल जनरल क्वेश्चंस, लेवल टू के क्वेश्चंस यहाँ पे आ जाते हैं, आप देख सकते हैं। एंड फाइनली यहाँ पे अब इसके बाद लेवल थ्री तो अभी दिख नहीं रहा है मुझे, लेकिन थ्री भी आ ही जाएगा, आ ही गया होगा। एंड यहाँ पे answer of the unit test, almost पाँच यूनिट टेस्ट हैं, मैंने लास्ट वाले को चूज़ किया गया है। तो यूनिट टेस्ट के जितने भी क्वेश्चन हैं उसका एक्सप्लेनेशन दिए नहीं दिया है, लेकिन उसके आंसर कीज दिए गए हैं, तो ये इनफ है। टेस्ट पेपर यहाँ पे देख सकते होंगे मेंशन है, नब्बे मिनट है, नब्बे क्वेश्चन हैं। देखिए दोस्तों टेस्ट पेपर कहीं ना कहीं मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस पेपर्स हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं अगर हम एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो, क्योंकि हमें एक एग्जैक्ट अपनी प्रिपरेशन पता चलती है कि हमने पढ़ाई कितनी की है या कितना हमें करना चाहिए या कितना और करने की ज़रूरत है। तो बॉटनी के आप देख सकते होंगे यहाँ पे मेंशन है और नब्बे मिनट, नब्बे क्वेश्चन हैं, नब्बे मिनट हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो टाइम मेंशन है। तो बॉटनी सेक्शन ही आता है, जैसा कि हम जानते हैं पैंतालीस फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव रेशियो रहता है, फोर्टी फाइव क्वेश्चन बॉटनी रहते हैं एंड फोर्टी फाइव आपका जूलॉजी रहता है। तो काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चंस का एक ग्राफ डाटा दिया गया है। एंड नाइन सेल्फ एनालिसिस यहाँ पे देख सकते होंगे मेंशन है, थोड़ा सा ये उल्टा प्रिंट किया गया है लेकिन कहीं ना कहीं ये बहुत बेस्ट है। आ, उल्टा क्यों किया है, चलिए देखते हैं कि आगे भी वैसे ही है।
डेफिनेटली उल्टा इसको पढ़ने का एक रीज़न है कि कभी कभार ऐसा होता है कि यहाँ पे मान लो आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो कहीं ना कहीं हमारा ब्रेन का सिनेरियो ऐसा है कि खटाक से यहाँ पे तिरानवे ढूंढेगा, तो इसको करने से बेस्ट है कि आप लास्ट में ही मैच कर सकते हो, तो ये बहुत बेस्ट है। इन्होंने इसको काफ़ी बेस्ट किया है और डेफिनेटली एक डिमांडेड है, तो ये चीज़ मुझे इस किताब में बहुत अच्छी लगी। एंड फाइनली यहाँ पे आप देख सकते होंगे एम टी जी के और भी पॉपुलर बुक्स के यहाँ पे एक रिव्यू दिया है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और जो भी बुक्स आपको मंगाना है आप मंगा सकते हो। Then finally the game is over. तो दोस्तों ये रही NEET champion class eleventh and twelfth biology की एक फुल कंप्लीट और very complete detailed review REVIEW Wallah की तरफ से। वीडियो थोड़ी लेंदी हो गई लेकिन बस ऑल इन वन वीडियो है। इस इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी वीडियो देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो ये किताब मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत बेस्ट बुक है, आप इसे परचेज़ कर सकते हो और काफ़ी बेस्ट किताब है। और इसमें अगर मैं यही रिकमेंड करूँगा कि अगर आप एक नीट एस्पिरेंट हो, नीट की तैयारी कर रहे हो, तो ये किताब कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत बेस्ट है, खासकर से बायोलॉजी के सेक्शन के लिए तो बहुत बेस्ट है। तो आप इस बुक को बहुत ही आसानी से और बिना किसी हेजिटेशन के परचेज़ कर सकते हो। REVIEW Wallah इसे दोस्तों फाइव में से फाइव रेटिंग दूंगा, बहुत ही बेहतरीन किताब है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अपने वैल्यूएबल फीड्स और सजेशंस मैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपकी वीडियो कैसी लगी, ये भी बताइएगा। और थोड़ा सा वीडियो में इसमें थोड़ा टाइम लग गया, I am sorry for that, but ये कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है, आप थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके देख लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बेहतरीन प्रोडक्ट के साथ, अनबॉक्सिंग, रिव्यू, ट्यूटोरियल वगैरह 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 बहुत कुछ हो सकता है। तब तक के लिए दोस्तों रिलैक्स रहिए, बिंदास रहिए, मस्त रहिए and tension free. Thank you.